फ्रेंड्स, आज हमारे पास गीजर है और गीजर के बारे में जितनी भी प्रॉब्लम आती हैं, चाहे वो प्रेशर की प्रॉब्लम है या फिर पानी गर्म नहीं कर रहा है या फिर गीजर के अंदर करंट आ रहा है या फिर आप उसके कनेक्शन करना चाहते हैं, डायग्राम के थ्रू मैं आपको इसके कनेक्शन समझाऊंगा और बताऊंगा किस तरीके से इसके कनेक्शन होते हैं, इंडिकेटर के कनेक्शन कैसे होते हैं, ऑटो कट में कैसे कनेक्शन होते हैं, सारी चीज़ आपको बताऊंगा। आपको करना कुछ भी नहीं है, वीडियो पूरा देखना है, बहुत ही अच्छी नॉलेज मिलेगी। इस वीडियो को देखने के बाद आप गीजर में कहीं भी मात नहीं खाएंगे, सारे मतलब प्रेशर की भी प्रॉब्लम सोल्व कर पाएंगे, गीजर में रोड कैसे चेंज करते हैं उसको भी कर पाएंगे, ऑटो कट के कनेक्शन वगैरह सारी चीज़ इसमें कर पाएंगे। तो दोस्तों, मेरा नाम है समय और आप देख रहे हैं हमारा YouTube Channel technical samay। अगर आप चैनल पर पहली बार आए, चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें और साथ साथ में ऑल नोटिफिकेशन बेल पर भी क्लिक करें ताकि आने वाली हर वीडियो तुरंत आप तक पहुंच पाए, आपसे कोई भी यूजफुल जानकारी मिस ना हो। तो दोस्तों आइए शुरू करते हैं वीडियो।
फ्रेंड्स, अगर आपका गीज़र ख़राब हो जाए तो घबराएं बिल्कुल भी नहीं, ये वीडियो पूरा देखें, सारी प्रॉब्लम इस वीडियो में सोल्व करूंगा। दोस्तों ये गीज़र है हमारे पास, जैसे हमने इसका स्विच ऑन किया तो यहाँ पर नली में से धुआं निकल रही है, आपको दिख रहा होगा यहाँ पर धुआं निकल रही है। ये धुआं कहाँ से निकल रही है इसके बारे में हम बात करेंगे। तो यहाँ पर हम जब देख रहे हैं तो इसकी जो ये नली है बहुत ज़्यादा गर्म हो चुकी है और इसी के अंदर से धुआं निकल रही थी और पटाखे की सी आवाज़ भी इसमें से आ रही थी। तो इसका क्या रीज़न है इसके बारे में हम बात करेंगे। इस तरह की जो नली होती है इसमें एक वायर होता है जो कि अर्थिंग का काम करता है। तो इसका मतलब ये है कि हमारा गीज़र है जो अर्थिंग हो चुका है, जिसकी वजह से ये नली गर्म हो रही है, इसमें से धुआं आ रही है और इसका जो ये पिन है जला हुआ है, इसी वजह से ये जला है। तो अब हम क्या करेंगे, गीज़र का सारा पानी निकालेंगे और ये नली आप जो जिसमें से धुआं आ रही थी आप यहाँ देखें बहुत ज़्यादा गर्म है और यहाँ से ये फूली हुई भी है। इसमें जो ये वायर होता है सिर्फ इसीलिए होता है कि ये नल के थ्रू अर्थिंग होता है ज़मीन से और इसमें अर्थिंग मतलब ना आए इसकी वजह से ये लगा हुआ होता है इसमें, क्योंकि गीज़र में कंप्लीट अर्थ होगा तो ये वर्क करे मतलब करंट हमको नहीं लगेगा। और इसके जो कनेक्शन वगैरह हैं सारे मैंने खोल लिए हैं, इसका मैं डायग्राम लास्ट में आपको दिखाऊंगा और एक एक चीज़ बारीकी से समझाऊंगा इसके कनेक्शन वगैरह। इससे पहले हम बात करते हैं इसमें जो क्या है कि पाइप जो होती हैं इनका प्रेशर स्लो हो जाता है, रुक जाता है, उसका क्या रीज़न है वो भी हम आगे बात करेंगे। और इसमें करंट आता है, पानी गर्म नहीं होता, उसका भी हम बात करेंगे। तो यहाँ पर हमने रोड निकाली है तो रोड ये फटी हुई है, आप यहाँ देख रहे हैं बिल्कुल फटी हुई है, डैमेज है। इसी वजह से वो नली गर्म हुई थी और इसी वजह से इसका पानी गर्म हो, नहीं हो रहा था। इसके अलावा इसका जो प्रेशर है वो भी बहुत ज़्यादा कम था, उसका क्या रीज़न है उसके बारे में हम बात करेंगे। ये सारे पेच खोल लेने हैं आपको। पेच खोलने से पहले एक निशान लगा लें मार्कर से, जो आपसे वापस जब आप इसको फिट करेंगे तो मतलब इसका कोई इधर उधर नहीं होगा पाइप और आपको ध्यान रहेगा, क्योंकि अगली बार जब आप इसको फिट करेंगे गलत फिट कर दिया दोबारा खोलना पड़ सकता है।
तो यहाँ पर देखें, इसके अंदर मैं आपको दिखाता हूँ कितना फ्लोराइड जमा हुआ है। ये देखें आप, इतना सारा फ्लोराइड है जिसकी वजह से इसका प्रेशर भी स्लो हो गया है और इसकी जो पाइपलाइन है वो भी चौक हो गई है। ये हमने टैंक इसका साफ़ कर दिया है और इसके अलावा इसकी जो ये पाइपलाइन है इसमें भी खार जमी हुई थी, इसको भी हमने एसिड डालकर, तेज़ाब जो होता है टॉयलेट क्लीनर वाला, उसको डालकर इसको साफ़ कर दिया है। और जैसे हमने खोला था उसी दिशा में वो पाइप लगाई है हमने। ये ज़रूर ध्यान रखें, नहीं तो आपने ये पाइप अगर घुमा दिया तो आपको फिट किया हुआ गीज़र दोबारा खोलना पड़ सकता है। इसके बाद हम ये सारे जो पेच हैं हमने जैसे खोले हैं वैसे ही हम इनको लगा देंगे। यहाँ पर सारे पेच कसने के बाद अच्छे से टाइट करेंगे, बिल्कुल भी लूज ना छोड़ेंगे। यहाँ पर हम नई रोड ले रहे हैं थीटा कंपनी की तिकोनी, एक सादा आती है एक ऑटो कट आती है। तो ये हमारे पास सादा वाली है। सबसे पहले हम इसका रबड़ लगाएंगे और रबड़ लगाने के बाद इसकी ऑटो कट है जो हम इसको लगाएंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इस तरीके से ये लग जाएगी। इसके ऊपर तीन पेच हैं, दस नंबर की टी से आप इसको इजीली कस पाएंगे और इसको अच्छे से टाइट करें, लूज ना छोड़ें। अगर लूज छोड़ेंगे तो पानी टपकेगा, पानी टपकने से ख़राब हो जाता है या फिर ये करंट मारने लग जाता है। तो इनको आप अच्छे से टाइट कर दें और टाइट करने के बाद इसके कनेक्शन में आपको बताऊंगा। तो यहाँ पर आप देखें कनेक्शन में थोड़ा सा आपको समझा देता हूँ, बाकी डायग्राम में आप आपको समझाऊंगा। इसमें जो फेस है, ये फेस है एक हमारे यहाँ पर आप देख रहे हैं ये मेन तार आ रही है, इसमें से न्यूट्रल तो हमारा क्या है रोड पे सीधा जा रहा है, फेस हमारा ऑटो कट के थ्रू जा रहा है। आप यहाँ देख सकते हैं ये न्यूट्रल है और न्यूट्रल यहाँ लगा हुआ है। फेस हमारा ऑटो कट में से दूसरे ऑटो कट में जा रहा है, दूसरे ऑटो कट में से निकल कर इसमें रोड पर जा रहा है। और बाकी इंडिकेटर की हम बात करें तो मेन वाला इंडिकेटर, मेन जो तार हैं इसके सीधे न्यूट्रल फेस उन पर लगा हुआ है और हीटिंग वाला जो ऑटो कट है मतलब इंडिकेटर है वो हमारे दोनों रोड की पिनों पे लगा हुआ है। आप यहाँ देख सकते हैं ये कनेक्शन है इसका। और अब मैं आपको डायग्राम में इसको समझा देता हूँ। तो यहाँ पर आप देखें, ये जिस पर पी लिखा हुआ है ये फेस है, जिस पर एन लिखा हुआ है ये न्यूट्रल है। ये देखें आप, ये हमारा लिक्विड वाला ऑटो कट है जो जिससे हम टेम्परेचर सेट करते हैं, और ये हमारा ऑटो कट है। इसमें से ये फेस हमारा घूमकर इस रोड पे जा रहा है और न्यूट्रल हमारा आप देख रहे हैं ये न्यूट्रल ये हमारा आ रहा है। ये एम लिखा हुआ है ये हमारा मैन है और एच लिखा हुआ है हीटिंग ऑटो मतलब इंडिकेटर है। तो इनके आप देख सकते हैं हीटिंग वाले के सीधी जो तारें हैं दोनों पीली और लाल ये अपनी रोड पर लगी हुई हैं और एम जो इंडिकेटर लगा हुआ है उस पर एक न्यूट्रल पे लगा हुआ है और एक सीधा हमारा फेस पे जा रहा है। ये मेन लाइट का है। ये जो मेन इंडिकेटर है ये हमारा जलता रहेगा। हीटिंग वाला जैसे ही ऑटो कट होगा तो हीटिंग वाला इंडिकेटर ऑफ हो जाएगा। ये इसका कनेक्शन है। ये लिक्विड ऑटो कट है जिसमें एक पाइप लगी हुई होती है, लिक्विड सेंसर होता है, मतलब लिक्विड होता है उसके अंदर, और वो पाइप लाइन के अंदर डलता है, ब्लैक वायर में जो होता है। तो ये सारा इसका कनेक्शन है। इसके अलावा कोई भी कन्फ्यूजन है तो कमेंट करें, आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, इसके हिसाब से कनेक्शन कर सकते हैं।
और भी कोई जानकारी चाहिए तो आप हमें कमेंट करें। और अब हम इसको टाँक कर आपको चला कर भी दिखाएंगे और इसका जो ये पिन है इसको हम चेंज कर देंगे। तो इस तरीके से आप अपने गीज़र को सही कर सकते हैं, कोई भी प्रॉब्लम आपको इसमें नहीं आएगी।
तो फ्रेंड्स, आपने देखा, मैंने आपको बताया किस तरीके से आप गीजर में उसके प्रेशर की प्रॉब्लम को सोल्व कर सकते हैं, रोड कैसे चेंज करते हैं और उसके कनेक्शन कैसे करते हैं। सारी चीज़ मैंने इसी वीडियो में आपको कवर कर दी है। इसके अलावा कोई भी सवाल हो तो आप हमें कमेंट करें, हम उसका रिप्लाई देंगे और इसी तरह की अच्छी अच्छी नॉलेज वाली वीडियो आपके लिए लाते रहेंगे। मिलेंगे आपसे नई वीडियो में नई टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।